एस्पीस प्रॉपर्टीज में आपका स्वागत है आपको आपकी प्रॉपर्टी बेचनी हो किराये पे भाड़े पे देनी हो या नई प्रॉपर्टी खरीदनी हो हर बार आपको दलाली कमिशन देना पड़ता है या निउस्पेपर में आपको पैसे खर्च करके एड़ दिनी पड़ती है आप हमारी एस्पीस प्रॉपर्टी साहेता से एक रुपया खर्च किये बीना आप आपकी प्रॉपर्टी बेच सकते हो आप आपकी प्रॉपर्टी किराये पे भाड़े पे दे सकते हो आप नई प्र डाय पे दिने होते हैं आप निउस पेपर में एड देते हैं उसी तरह से आपको अभी एड क्रियेट करना है और इस वीडियो के नीचे प्सक्राइब आपको भोलच में अद्राइब वक्स करना आपकी property खरीदने वाला आपकी property किराये पे लेने वाला उसका फायदा क्या हो सकता है इसकी detail जानकारी आपको property बेचनी है या भाड़े पे देनी है और उसे के साथ आपका पता आपका नाम आपका mobile नंबर आपका email address detail जानकारी आपको आपके add में इस video के नीचे जो comment box है वहा होती है या किराये पे लेनी होती है भाड़े पे लेनी होती है और उनकी demand उनका नाम हमारे website पर register करते हैं हम आपकी जो post यहाँ वीडियो के नीचे जो comment box में आपकी जो post है वह post हम SMS के जरीए WhatsApp के जरीए email के जरीए Facebook के जरीए उन सभी तक हम भेशते हैं वो लोग आपसे contact कर देंगे उनसे आप deal कर सकते हो उनसे आप कुछ adjust कर सकते हो और आपकी property आप भाड़े पे दे सकते हो किराये पे दे सकते हो या आप उसे उनसे बेच सकते हो इसके लिए आपको किसी को भी एक भी रूपय की कोई commission आपको देनी की जरुरत नहीं पड़े नया मकान फ्लैट ख खेती नया farm house या कुछ भी खरीदना है shop गोडान कुछ खरीदना है तो आपकी demand आपको इस वीडियो की नीचे comment box में आप क्या खरीदना चाहते हैं आपका budget क्या है आपका नाम आपका mobile number आपका address आपका email address आप सभी आपको इस वीडियो की नीचे comment box में आपको type करके post करना ह हर रोज हम आपको sms, emails, whatsapp, facebook के जरीए आपको नई-nई properties जानकारी देते रहेंगे उसकी value सभी जानकारे हम आपको sms, emails, whatsapp, facebook के जरे बैशते रहेंगे आपको जो भी property अच्छी लगेगी आपको जो भी property फायदेमेंद लगेगी ऐसी property आप खरीद सकेंगे उन लोगों को जो बेचने वाले हैं जो प्रापरटी ओनर्स होते हैं उन से आप डारेटली कने कॉंट्राट कर सकोगे इसके लिए आपको किसी को एक रुपई की भी दलाली देने की ज़रूरत नहीं पड़े